तो हेलो फ्रेंड, गुड इवनिंग। कैसे आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो लास्ट क्लास में हम पढ़ रहे थे, डिस्कस कर रहे थे उत्तराखंड का वनों का इतिहास। और वनों के इतिहास में हम लाइन से चल रहे थे ईयर बाय ईयर, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो मैं आपको लिखा रहा था और होपफुली आपने लिख के नोट करके याद भी कर लिए होंगे। लास्ट जहाँ तक मुझे याद आ रहा है 1884 तक मैं आपको सारी चीज़ें लिखा चुका था और जो लास्ट डेट थी वो थी वनों का वैज्ञानिक प्रबंधन। तो वनों का वैज्ञानिक प्रबंधन कब से किया गया? अठारह सौ चौरासी से किया गया। यहाँ तक आपने पढ़ लिया था। और कंटिन्यूअसली इससे आगे के जो भी क्वेश्चंस बनते हैं, जो भी ईयर इंपॉर्टेंट हमारे लिए बनते हैं उत्तराखंड में वनों के इतिहास से संबंधित, या बोल सकते हैं आप उत्तराखंड में ब्रिटिशर्स द्वारा वनों का प्रबंधन में जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो मैं कंटिन्यूअसली आगे आपको पढ़ाता हूँ। ठीक है, तो नोट करिएगा और पढ़ते हैं आज की क्लास को। लास्ट क्लास को रिवाइज कर लीजिएगा, जब तक आप रिवाइज नहीं करेंगे तब तक चीज़ें आपको याद नहीं होगी। मैं एक बात अगेन कहता हूँ, नोट्स बना के जॉब नहीं लगेगी, हमको चीज़ों को रिवाइज करना ही करना पड़ेगा समझने के लिए, तभी चीज़ें अच्छी होगी। तो आज हम आगे की डेट लिखते हैं, वो लिखते हैं अठारह सौ तिरानवे। लास्ट टाइम पे मैं लिखा चुका था आपको क्या, अठारह सौ चौरासी, अब अठारह सौ तिरानवे से चलते हैं। और यहाँ पे क्या हुआ था, बेनाप भूमि को, बेनाप भूमि को सरकारी भूमि घोषित कर दिया गया था। ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन आएगा बेनाप भूमि को सरकारी भूमि घोषित कब किया गया, तो आप बोलेंगे अठारह सौ तिरानवे। जैसे जैसे मैं लिख रहा हूं बोर्ड पे वैसे वैसे चीज़ों को आप भी नोट डाउन करें, चीज़ों को उतारते रहें और चीज़ों को याद करते रहें। सारी चीज़ें बोर्ड पे लिखी जाएगी, आपको समझाई जाएगी नोट्स कैसे बनाने हैं, और आपको जैसे जैसे समझाया जाएगा आपको वैसे वैसे वो चीज़ें नोट भी करनी है और लिखनी भी है। आप इन बातों को समझिएगा। वेट ए मिनट, हाँ थोड़ा सा, ओके ठीक है। तो हमने लास्ट क्या पढ़ा है, अठारह सौ तिरानवे बेनाप भूमि को सरकारी भूमि घोषित कर दिया गया। बेनाप का मतलब क्या होगा, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, बे इसमें उपसर्ग जुड़ा हुआ है और अलग शब्द क्या है, नाप। नाप बोले तो जैसे नापना होता है, तो जो नापी हुई भूमि रहती है वो हमारी अपनी होती है। अभी भी हमारी गांव में हमारी जो भी भूमि होगी उसका नाप गवर्नमेंट के पास होगा। एक वर्ड आता है खाता खतौनी, जो हम तहसील से निकालते हैं, वो आप लोगों को भी पता होगा। आप सब जब तहसील से अपना खाता खतौनी निकालेंगे तो आपकी भूमि की माप, आपकी भूमि की नाप, आपके दादाजी के नाम, आपके पिताजी के नाम, आपके नाम कितनी कितनी भूमि है, पूरा का पूरा डाटा निकल जाता है तहसील से। उसी को बोला जाता है नापी हुई भूमि, जिसको नाप के रखा गया एज ए रिकॉर्ड के रूप में। बेनाप भूमि जिसको नापा नहीं गया है, मतलब जो बंजर टाइप की भूमि है जो गवर्नमेंट की होती थी, वही बेनाप भूमि जो किसी की नहीं है, जो मिली जुली भूमि है, है ना। वो एक तो हमारी है, एक आपकी है, मगर कुछ जमीनें ऐसी होती हैं नदी के किनारे, जंगल के किनारे, गांव से थोड़ा दूर, जो किसी की नहीं होती, वो पब्लिक मतलब सबके गाय बच्चे वहां पे चरने के लिए जा रहे हैं। तो सरकार ने उस बेनाप भूमि को सरकारी भूमि घोषित कर दिया। और इस बेनाप भूमि के लिए एक और वर्ड देखने के लिए मिलता था, और वो मिलता था केसर ए हिंद।
क्या मिलता था? केसर ए हिंद। तो क्वेश्चन आ सकता है उत्तराखंड में केसर ए हिंद किसे कहा गया था, तो आप बोल सकते हैं बेनाप भूमि को केसर ए हिंद कहा गया था, या आप ये बोल सकते हैं बंजर भूमि को केसर ए हिंद कहा गया था। एक्स्ट्रा फैक्ट में आप ये पॉइंट लिख सकते हैं। मैं आपको मॉडर्न हिस्ट्री भी पढ़ा रहा हूँ दूसरे सब्जेक्ट के रूप में, और मॉडर्न हिस्ट्री में मैंने कुछ दिन पहले आपको पढ़ाया था कि भारत में केसर ए हिंद की उपाधि अंग्रेजों द्वारा किसे दी गई थी। केसर ए हिंद की उपाधि अंग्रेजों द्वारा केसर ए हिंद की उपाधि महात्मा गांधी को दी गई थी। और आपने कमेंट करके बताना है कि महात्मा गांधी को केसर ए हिंद की उपाधि कब दी गई और महात्मा गांधी ने केसर ए हिंद की उपाधि कब त्याग दी थी। ये दोनों क्वेश्चन आपने कमेंट करके बताने हैं, क्योंकि ये मैं आपको मॉडर्न हिस्ट्री में भी पढ़ा चुका हूं मेरे दोस्त। अभी तक आज की पहली डेट अठारह सौ तिरानवे लिखी और अठारह सौ तिरानवे में क्या चीजें हुई वो मैं आपको बता चुका हूं, केसर हिंद या बंजर भूमि। इसमें मैं अगर मैं फैक्ट बताऊं तो केसर हिंद या बंजर भूमि बेनाप वाली भूमि को घोषित करने के पीछे एक कमिश्नर का नाम आता है, एक अंग्रेज का नाम आता है, जिनका नाम आता है ई के पो। ये एक अंग्रेज का नाम है, कमिश्नर का नाम है ई के पो, इनके द्वारा किया गया था। ई के पो में भी मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट लिखा दूंगा जो इस टॉपिक से थोड़ा हटके है, और इसीलिए मेरा कंटेंट और लोगों से हटके कि मैं आपको सारी चीजें एक सामने लिखाने का प्रयास करता हूं विथ एक्स्ट्रा फैक्ट। ई के पो का नाम आप लोगों ने तब भी सुना होगा, नहीं सुना होगा तो आप सुन लेंगे जब आप उत्तराखंड में भूमि बंदोबस्त पढ़ते हो, लैंड सेटलमेंट पढ़ते हो, शायद से नाइन्थ या टेंथ, नाइन्थ या टेंथवा जो भूमि बंदोबस्त है वो ई के पो द्वारा किया गया था गढ़वाल श्रीनगर में। एंड ई के पो का नाम अब अगेन वहां पे भी सुनते हैं जब अलकनंदा नदी में बाढ़ आ गई थी और श्रीनगर डूब गया था, तो फिर श्रीनगर का रिकंस्ट्रक्शन किया गया, श्रीनगर को मॉडर्न तरीके से बसाया गया, नदी से ऊपर बसाया गया, वो ई के पो द्वारा ही बसाया गया था। और श्रीनगर में अलकनंदा नदी में बाढ़ क्यों आई थी? क्योंकि गोना झील टूट गई थी। इतनी सारी कहानी है, तो वो सारी की सारी कहानी आप समझ सकते हैं। मैंने आपको बेसिक सी बातें बता दी। क्या बताई है कि गोना झील के टूटने से, एक्स्ट्रा फैक्ट है, गोना झील के टूटने से, वैसे ये पॉइंट मैंने आपको जिला सीरीज में भी पढ़ाई होगी, ठीक है। श्रीनगर में बाढ़ आई थी, श्रीनगर में बाढ़ आई थी, ठीक है, अठारह सौ तिरानवे चौरानवे की बात है, ठीक है, अठारह सौ तिरानवे चौरानवे की बात है, तभी गोना झील बनी थी और तभी उसमें बाढ़ आई थी। तो इसीलिए इसी ई के पो द्वारा श्रीनगर में जब बाढ़ आई थी तो श्रीनगर को मॉडर्न तरीके से बसाया गया था, मॉडर्न रूप से बसाया। तो आपके पास पॉइंट आएगा श्रीनगर को मॉडर्न रूप से किसके द्वारा बसाया गया, तो आप बोलेंगे सर ई के पो द्वारा बसाया गया। कहानी मैंने आपको पूरी सुना दी है और वो आपको याद भी होना चाहिए। जो बातें आपको लिखा दी गई है वो सारी की सारी बातें आप लोगों को याद भी हो जाना चाहिए, ये बहुत अच्छी बात होगी।
ठीक है, अठारह सौ तिरानवे के बाद अगली डेट पे मेरे दोस्त हम पहुंचेंगे और अगली डेट एक छोटी सी डेट आप बीच में लिख सकते हैं 1902। वनों के प्रबंधन में तो इसका कोई लेना देना नहीं है, मगर कहीं ना कहीं जंगलात या फॉरेस्ट द्वारा ही यह रूल भी बनाया गया था। अभी भी हम देखेंगे फॉरेस्ट का नाम सुन में जंगलात या वन या ये वाला डिपार्टमेंट समझ में आता है, मगर कहीं ना कहीं आप देखोगे तो फॉरेस्ट वालों के पास पावर होती है खनन खुनन की, कहीं ना कहीं आप देखोगे तो फॉरेस्ट वालों के पास ही होती है पशुओं की अवैध तस्करी को रोकना, कहीं ना कहीं आप देखोगे तो मछली पालन, ये सब चीज़ें भी फॉरेस्ट के पास आती है। तो एक जब हम हिस्ट्री की किताबें पढ़ते हैं तो एक पॉइंट आता है 1902, और 1902 में अंग्रेजों ने भीमताल एंड उसके अगल बगल के ताल या नैनीताल के अगल बगल के तालों में मछली मारना अवैध घोषित कर दिया था। गांव के लोग शायद से वहां की मछली वछली मारते रहे होंगे, बेचते रहे होंगे, मगर अंग्रेजों ने मछली पकड़ना क्या कर दिया था, अवैध घोषित कर दिया था। मछली पकड़ना क्या कर दिया था, अवैध घोषित कर दिया था। पकड़ना, मछली पकड़ना अवैध कब से घोषित किया गया, ये पॉइंट अगर आपके पास आएगा तो मेरे दोस्त क्या बोलोगे आप बताओ सर 1902 में। बेसिकली एक नाम देखने के लिए मिलता है भीमताल, बट ये ओनली भीमताल के लिए नहीं था, ये बहुत सारे तालों के लिए था। मछली पकड़ना अवैध घोषित कर दिया गया था। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आएगा पेपर में। ओके, बाकी भीमताल के बारे में बहुत सारे एक्स्ट्रा फैक्ट है। भीमताल का जो आकार है वो त्रिभुजाकार है। कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल भी भीमताल है। भीमताल के पानी पर ही या भीमताल के जल से ही एक डैम बनाया गया है जिसका नाम है विक्टोरिया बांध। एक्स्ट्रा फैक्ट लिखा रहा हूं मैं आपको, तो आपसे क्वेश्चन आएगा विक्टोरिया बांध कहाँ है, तो आप बोलोगे सर विक्टोरिया बांध भीमताल के पानी से ही भीमताल में बनाया गया है। भीमताल के पानी का जो जल जाता है निकासी, उसी पे एक विक्टोरिया डैम बनाया गया है। तो नॉर्मल क्वेश्चन आएगा विक्टोरिया डैम कहाँ है, आप बोलेंगे भीमताल। ओनली डिस्ट्रिक्ट पूछेगा तो भीमताल खुद कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है, नैनीताल। अब बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, आप में से किसी बच्चे को नहीं पता होगा कि विक्टोरिया डैम भी है भीमताल में। बाकी जो उधर साइड का होगा, जिन बच्चों की तैयारी बहुत अच्छी है तो उनको तो बहुत काफ़ी हद तक नॉलेज है, ठीक है। और विक्टोरिया बांध कब बनाया गया था यह मैं आपको जिला सीरीज में भी पढ़ा चुका हूँ, अठारह सौ बयासी। और अगर आप सेंटर जीके में देखते हैं इसे तो अठारह सौ तिरासी भी देखने के लिए मिलता है। और ये बनाया गया था बाय हेनरी एशट द्वारा, ठीक है। एक अंग्रेज का नाम आता है हेनरी एशट के द्वारा ये बनाया गया था। ये एक्स्ट्रा फैक्ट हो गए हैं। बाकी बहुत सारे पॉइंट है भीमताल में, आप नैनीताल जिला सीरीज में हेडिंग देख लीजिएगा भीमताल, वहां पे पूरी डिटेल आपको पढ़ाई गई है। ओके मेरे दोस्त, तो आज का दूसरा डेट था आपके पास 1902। 1902 के बाद मेरे दोस्तों मेरे भाइयों समझ में आ रहा होगा, आगे चलते हैं। अब वो आता है 1906।
1906 का पॉइंट बहुत घिसा पिटा पॉइंट है और सभी बच्चों को पता भी है। 1906 में फाइनल रूप से क्या बन गया था? एफआरआई बन गया था, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट बन गया था। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की कहानी 1878 से शुरू होती है। अठारह में इंपीरियल बनता है। 1906 में वहां पर रिसर्च शुरू होने लग जाते हैं और देहरादून में एफआरआई का निर्माण हुआ है, ठीक है। और इसको बनाया किसके द्वारा गया था? बाय ब्रूमफील्ड। किसके द्वारा बनाया गया था? ब्रूमफील्ड के द्वारा बनाया गया था। ये भी फैक्ट आप ध्यान रखना, बाय ब्रूमफील्ड के द्वारा बनाया गया था। बाकी एफआरआई को एज ए हेडिंग के तौर पर मैं अभी तुमको लिखाऊंगा, जब मेरा ये हिस्ट्री वाला पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, वनों का इतिहास, तो हम एफआरआई की डिटेल देखेंगे, कब कहाँ किसने कैसे कैसे करके बनाया था। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है और बार बार पेपरों में भी पूछा जाता है एफआरआई, आप सब लोगों को पता है। तो अभी हम एफआरआई की बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम तो ईयर बाय ईयर लिख रहे हैं कि क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं, कैसे कैसे चीज़ों को डेवलप किया गया था, जस्ट अभी वो लिख रहे हैं, ठीक है। ये मत सोचना कि एफआरआई कंप्लीट हो गया। एफआरआई को तो एज अ हेडिंग के तौर पर मैं अभी आप लोगों को लिखाऊंगा, आप चिंता ना करेंगे। Forest research institute by Broomfield 1906 में बनाया गया था, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। एंड uh, इसका उद्घाटन भारत के किस वायसराय द्वारा किया गया था? वायसराय गवर्नर जनरल, ये आपके सिलेबस में भी है जीके में, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री के सिलेबस में अगर आप सीखेंगे तो वायसराय गवर्नर जनरल भी आपके सिलेबस में, ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो लॉर्ड इरविन, जहां तक मुझे याद है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो मुझे लगता है वैसे सही होगा ये, अगर कुछ कमी हो गई होगी तो आप बिल्कुल करेक्शन करें। लॉर्ड इरविन के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था, ठीक है, ये भी पॉइंट ध्यान रखना, ठीक है। ये बात कुछ बातें हैं जो आपको बतानी थी और मैं आपको कंटिन्यूअसली बता भी रहा हूं और आपको ये सारी चीजें याद भी करनी है। अगर आप याद नहीं करेंगे तो बातें नहीं बनेंगी। 1906 के बाद हम आगे जाएंगे मेरे दोस्त, मेरे भाई, एक नई डेट आप लिखेंगे, वो लिखेंगे आप 1914। 1914 दुनिया में तो वर्ल्ड वार चल रहा था, मगर अभी हम सारा जीके पढ़ भी नहीं रहे हैं। हम क्या पढ़ रहे हैं? उत्तराखंड में वनों का इतिहास, वनों से संबंधित अंग्रेजों ने क्या क्या नीतियां लाई थी, अंग्रेजों ने क्या क्या रूल एंड रेगुलेशन बनाए थे, हम जस्ट वही पढ़ रहे हैं, उससे ज्यादा हम कुछ पढ़ ही नहीं रहे। तो 1914 में एक संग्रहालय बना था जिसका नाम है दून संग्रहालय। ये बातें आप लोगों को भी पता है और बहुत अच्छे से आप लोगों को ये बातें पता है, दून संग्रहालय, ठीक है। दून संग्रहालय 1914 में बना और दून संग्रहालय बना होगा तो यार नाम ही इसका देहरादून है, या देहरादून बना होगा। और इस दून संग्रहालय के पास अपने आप में एक रिकॉर्ड है, और क्या रिकॉर्ड है? यह उत्तराखंड का पहला संग्रहालय है। ये क्या है? लगभग लगभग पहला संग्रहालय है, ये भी ध्यान रखना। कौन सा संग्रहालय? दून संग्रहालय। आजादी से भी बहुत पहले बन चुका है ना, 1914 में।
दून संग्रहालय एफआरआई के अंदर ही आपको देखने के लिए भी मिल जाएगा। कभी आप एफआरआई घूमने जाओ, बहुत अच्छी जगह भी है और आपको कुछ हिस्टोरिकल नॉलेज भी देखने के लिए मिलेगी। बहुत सारी बॉलीवुड की फिल्मों भी, भी देहरादून का एफआरआई देखने के लिए मिलता है, खासकर स्टूडेंट ऑफ द ईयर टू में या फर्स्ट में वो भी वहाँ पे भी दिखाया गया है आपका, ये क्या नाम है इसका, एफआरआई। बाकी एफआरआई लोग शूट करने के लिए भी बहुत जाते हैं, आप भी कभी जाइएगा एफआरआई, ठीक है। और इस एफआरआई में दून संग्रहालय में अठारह हजार कास्ट नमूने आपको देखने के लिए मिलते हैं। अठारह हजार कास्ट नमूने आपको देखने के लिए मिलते हैं। कास्ट नमूने बोले लकड़ी के नमूने, बहुत मोटी मोटी गेली काट के रखी होंगी पेड़ों के चौखट, उस पर लिखा होगा सौ साल पुराना पेड़, या बहुत डिजाइनदार पेड़ रखा होगा, या कोई ऐसा पेड़ जो विलुप्त हो गया है, या कोई ऐसा पेड़ जो बहुत विलुप्त होने की कगार पे है, या कोई ऐसा पेड़ जो स्पेसिफाई एक ही जगह पे पाया जाता है, सबसे ऊंचा पेड़, सबसे मोटा पेड़, सबसे पुराना पेड़, ये सारी चीज़ें वहाँ पे रखी गई। अट्ठारह हजार कास्ट, कास्ट नमूने, लकड़ी के नमूने मायने रखते हैं। जैसे म्यूजियम होता है तो वही है संग्रहालय म्यूजियम, बट ये कहीं ना कहीं लकड़ी का म्यूजियम है, जंगलात फॉरेस्ट हम वही पढ़ रहे हैं। तो आप इस बात को समझिएगा, लगभग अठारह हजार कास्ट नमूने देखने के लिए मिलते हैं, जो अपने, जो अपने आप में सर एक बहुत बड़ी बात है। तो कभी आपको देहरादून जाने का मौका मिले तो आप यहाँ पे जरूर घूमें। और मैं हमेशा से आप लोगों को बोलता हूँ, आप पढ़ाई करते हैं बहुत अच्छी बात है, मगर जैसे कि आप आजकल एसआई का फिजिकल देने जा रहे होंगे, तो जहां भी आपका एसआई का फिजिकल होगा एक दिन रुके और अगल बगल लोकल की चीज़ों को देखा। जैसे रामनगर में लोगों को फिजिकल है तो थोड़ा सा देख लो, गर्जिया माता मंदिर को देख के आ जाइएगा, सीतावनी को देख के आ जाइएगा, कंजर्वेशन है वहाँ पे उसको देख के आ जाएगा, कालागढ़ डैम अगल बगल उसको देख के आ जाएगा, कॉर्बेट नेशनल पार्क उसको देख के आ जाएगा, ढिकुली तक चले जाओ, भले थोड़ा बहुत पैसा लग जाएगा, ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ मैं, एक दिन टाइम वेस्ट भी हो जाएगा, मगर थोड़ा माइंड फ्रेश भी हो जाएगा और आपको नॉलेज भी हो जाएगी। जिन चीज़ों को आप आंख से देख लोगे कभी नहीं भूलोगे। और थोड़ा घूमना फिरना भी चाहिए, इसी ज़िंदगी में आए हैं और एक दिन सब चले जाएंगे छोड़ के, तो कम से कम घूमा फिरा देखा रहेगा कि हाँ इससे भी बाहर की लाइफ है, तो बेटर है। तो कभी भी आप कहीं भी जाते हो एक दिन थोड़ा बहुत अपने लिए रखा करो कि यार लोकल को एक्सप्लोर करना है, देखना है इन चीज़ों को, ठीक है। वापिस आते हैं और हम <laughs> अपनी क्लास को आगे बढ़ाएंगे। तो उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ चौदह में संग्रहालय बन गया था, वो मैं आपको बता दिया हूँ, और ये बातें आपको बहुत अच्छे से याद भी हो गई होगी और होनी भी चाहिए। अब हम चलते आगे, और आगे चलने के बाद हमें डेट मिलती है उन्नीस सौ इक्कीस। उन्नीस सौ इक्कीस क्या पॉइंट है इसको समझने का कोशिश करें। एक डेट मैं आपको लिखाऊंगा मेरे भाई, फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस। फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस वो है, इसे बोला जाता है उत्तराखंड में आग का दौर चला था।
आग का दौर। This is very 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 important question. हमारे आने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चन बन सकता है, उत्तराखंड में आग का दौर कब चला था? 1921 में। हमारे जंगल उस समय प्रकृति के लिहाज से ज़्यादा बहुत नॉलेज नहीं थी, ये बात हमें एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। बट फिर भी गांव की ज़िंदगी को अगर आप देखेंगे, अभी भी जैसे हम लोग गांव के हैं तो हमारी हर एक चीज़ जंगल पे तो डिपेंड है। अब मम्मी ने गाय पाली है, गाय जंगल चराने जाना पड़ता है, उनके लिए घास लाने के लिए जंगल जाना पड़ता है, ठीक है। हम तो मिडिल क्लास भी नहीं बोल सकते, मिडिल से मिडिल, मिडिल से मिडिल, बिल्कुल गरीब से थोड़ा सा ऊपर ही लेवल है कि हाँ भाई तीन टाइम का खाना मिल रहा है तो हम गरीब नहीं है भारत के अर्थशास्त्र के अनुसार, तो तीन टाइम का खाना मिल जाता है, बस जस्ट इतना ही है। तो गैस में खाना बनाना कम ही होता है, ऐसा नहीं बन, गैस सिलेंडर है घर में बट ऐसा नहीं है कि परमानेंट उसी में खाना बनाते हैं, उसमें बस सुबह मॉर्निंग की चाय बन जाए या कोई मेहमान अचानक से आ गया तो तुरंत चाय बना लो, अदरवाइज फुल्ली चूल्हे में ही खाना बनता है। और चूल्हे में खाना बनता है तो लकड़ी लेने बाजार जाना पड़ता है, बाजार जाना पड़ता है कि सॉरी जंगल जाना पड़ता है। तो हम पूर्ण रूप से जंगल पे कहीं ना कहीं निर्भर है, घास के लिए, लकड़ी के लिए, गाय चराने के लिए, एंड बाकी बाकी सारी चीज़ें भी, खेती बाड़ी करने के इक्विपमेंट जो भी बनते हैं वो जंगल से बनते हैं। तो उस जमाने में 1921 में तो आज के मुकाबले में बहुत ज़्यादा लोग जंगल पे निर्भर रहे होंगे। आप चीज़ों को समझिएगा और हर एक चीज़ में सोचिएगा ऐसा क्यों। जब तक आप दिमाग में नहीं सोचोगे सर ऐसा क्यों, तो आपको जवाब नहीं मिलेगा, और आपको जवाब नहीं मिलेगा आपको याद नहीं होगा। तो आग का दौर का मतलब क्या है, मैं ये समझाना चाह रहा हूं कि that time गांव का आदमी जंगल से बहुत ज्यादा कनेक्टेड था, विदाउट जंगल लाइफ सर्वाइव नहीं हो पाई, आजकल ही नहीं हो पाती, उस जमाने में तो बहुत बड़ी बात थी। एंड अंग्रेजों ने जंगलों में जाने के लिए कठोर नियम बना दिए, टैक्स लगने लग गए, टैक्स लगने लग गए, जंगलों को संरक्षित घोषित कर दिया गया कि ये सरकार का जंगल है, ये नहीं काटना। पेड़ों को संरक्षित घोषित कर दिया कि ये पेड़ नहीं काटना, जिनसे सरकार को काटने में फायदा होता था, बेचने में फायदा होता था। तो करे तो करे क्या लोग, तो लोगों ने क्रोधित होकर गुस्से में जंगलों पे आग लगा दिया कि साला हमर फायदा नहीं होना तो केक नहीं होना। जंगलों को काट दिया, अब सॉरी आग लगा दी। अब हमें तो जंगलों में घुसने नहीं दिया जा रहा है, हमारे जंगल हमारे गांव, हमारे को वहां से लकड़ी नहीं लाने दी जा रही है, तो जंगल पे आग लगा दिया। अब पेड़ जल गए, लोग जले हुए लकड़ी को नहीं खरीदते थे, अंग्रेज जली हुई लकड़ी का करेंगे क्या, जले हुए पेड़ों को करेंगे क्या, तो ये कर दिया उन्होंने। 1921 का दौर बड़ा बुरा गुजरा था। इसमें गढ़वाल राइफल के छुट्टी आए हुए और रिटायर आए हुए सैनिकों ने भी मदद करी थी, उन्होंने भी जंगलों में आग लगा दी।
और ये बड़ा मुश्किल हो गया था आग को काबू करना दैट टाइम, इसलिए फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी भी बनी थी। और फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी के बारे में जितने भी आप लोग सुन रहे सबने पढ़ा होगा, सुना होगा, अब बड़ा इंपॉर्टेंट भी है, मैं भी लिखाऊंगा, इसी के बाद बनती हूँ। फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी क्यों बनती है? क्योंकि जंगलों में आग लगाने को काबू करना बड़ा इंपॉर्टेंट था और बड़ा मुश्किल टास्क होता था अंग्रेजों के लिए कि इस आग को कैसे काबू करें। आग क्यों लगाएगी मैंने तुम्हें यह समझाया। अब फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी क्यों बनी, इसीलिए बनी थी, ये भी समझ गए, ठीक है। तो जब जंगलों में आग लगाने का दौर चला था, बड़ा मुश्किल दौर था, तो सरकार ने एक इसको बचाने के लिए, गांव वालों को लालच देने के लिए इसका एक इमरजेंसी नंबर भी जारी किया था, और वो इमरजेंसी नंबर था इक्यावन। इक्यावन नंबर पर कॉल करके सूचना दी जाती थी कि भाई उस जंगल में क्या लग गई है, आग लग गई है, सूचना दी जाती थी। तो 1921 में आग लगने की सूचना किस नंबर पे दी जाती थी? इक्यावन नंबर पे सूचना दी जाती थी। वो वॉकी टॉकी से देते रहे होंगे या टेलीफोन टाइप का कुछ रहा होगा या जो भी रहा होगा, इक्यावन नंबर पे क्या दी जाती थी? सूचना दी जाती थी। और इसके अलावा जो आग लगने की सूचना देगा उसके लिए इनाम भी रखा गया था, इनाम। और वो इनाम कितना मिलता था? 500 रुपीज़ का इनाम मिलता था। उस ज़माने में 500 रुपीज़ बहुत बड़ी अमाउंट है। तो कम से कम इसी लालच में आके लोग एक दूसरे की शिकायत कर दे कि उसने भाई आग लगाई है, उसने आग लगाई है। अंग्रेजों ने इसलिए 500 रुपये का इनाम भी रखा था, अगर सूचना दी जाने पे 500 रुपये मिलते थे। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है और बहुत अच्छा भी क्वेश्चन है और ये एग्जाम में भी आएगा और एग्जाम में आता भी है, ठीक है। एक नाम आता हमारे पास सोमेश्वर की दु-, अ, दुर्गा देवी, एक नाम आता है मेरे पास, और नाम क्या आया है नोट करके लिख लेंगे इस वाले पॉइंट को। सर क्या बोल रहे हैं आप? एक महिला है जो सोमेश्वर की थी, सोमेश्वर की दुर्गा देवी, सोमेश्वर की दुर्गा देवी जी एक महिला है जो अंग्रेजों के जंगलों पे टैक्स लगाना, अंग्रेजों का ग्रामीणों का जंगल में घुसने से रोकना, इससे परेशान हो गई थी। तो उसने भी जंगलों में आग लगाने वाली हिस्सेदारी पे, जिम्मेदारी पे बढ़ चढ़ कर भाग लिया था। अंग्रेजों के खिलाफ कहीं ना कहीं जंगलों में आग लगाना एक क्रांतिकारी माना जाता था। बहुत लिखा भी है इन्होंने, कुछ स्टेटमेंट भी आते हैं कि मर्द लोग, पुरुष लोग जंगलों में आग नहीं लगा रहे तो मेरे को दो चाबी और मैं लगा, ओ, माचिस और मैं लगाती हूँ आग। वो बात ही अलग है। मगर सोमेश्वर की दुर्गा देवी ने भी इसी दौर में थकलौड़ी के जंगल, ठीक है, इसमें हल्का फुल्का मिस्टेक हो सकता है, स्पेलिंग मिस्टेक आप देख लीजिएगा। थकलौड़ी के जंगल में, या जंगलों में क्या लगाई थी? आग लगाई थी। तो निम्न में से किस महिला का उत्तराखंड के जंगलों में आग लगाने में हाथ है? या 1921 में जब उत्तराखंड में, उत्तराखंड के जंगलों में आग का दौर चल रहा था तो किस महिला का संबंध उसमें आता है, ये नाम उसमें आता है? तो सोमेश्वर की दुर्गा देवी का आता है। और नोट करके एक और भी लिख सकते हैं, उनचालीसवीं गढ़वाल राइफल, उनचालीसवीं गढ़वाल राइफल में भी इसमें क्या लिया था? भाग लिया था। किसमें? आग लगाने वाले दौर में। कैसे भाग लिया था कि उनचालीसवीं गढ़वाल राइफल के जो सैनिक थे, चाहे वो छुट्टी आए थे चाहे वो रिटायर थे, उन्होंने भी जनता को सपोर्ट किया और उन्होंने जनता के सपोर्ट में जनता के साथ मिलकर उन जंगलों को आग के हवाले कर दिया था, जहां जहां अंग्रेजों ने गांव के लोगों को जाने से क्या लगा दी थी, रोक लगा दी थी। तो उन्होंने क्या किया, उन जंगलों पे आग लगा दी कि जब हमने यहाँ जाना नहीं है तो तुम भी मत जाओ, क्या करना है इस चीज़ का। ये बात आप समझें। फरवरी के बाद जस्ट आता है अप्रैल। फरवरी के जब जस्ट बाद अप्रैल आता है तो मैंने तुम्हें बताया था जब जंगलों में आग लगने वाली बातों को रोका नहीं गया, परेशान हो गए अंग्रेज, तो अंग्रेजों ने कहा कुछ ना कुछ तो एक कमेटी बनानी पड़ेगी ना। अंग्रेजों ने कहा कुछ ना कुछ तो कमेटी बनानी पड़ेगी इसको रोकने के लिए। जैसे अभी भी भारत में कुछ गड़बड़ हो जाती है तो हम कमेटी बनाते हैं ना, फिर कमेटी रिपोर्ट सौंपती है कि ये करना है कि नहीं करना है। आप इस बात को समझते हैं। तो आपको पता चल गया सर फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी क्यों बनती है। तो अगली डेट आती है आपकी तेरह अप्रैल 1928। आपको पता चल गया है कि तेरह अप्रैल 1928 को क्या बनती है सर, फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी बनती है। फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी। मैं हर एक चीज बोर्ड पे लिख रहा हूं, हर एक चीज को डिस्क्राइब करने की कोशिश कर रहा हूं, समझा रहा हूं, ठीक है। आप समझने का प्रयास करें, आप भी सीखने का प्रयास करें, हर चीज को लॉजिकली समझें, लॉजिकली लिखें, हर चीज को रिवाइज करें। आप किसी दिन नया पढ़ो ना पढ़ो चलेगा, मगर आप पुराना रिवाइज नहीं करो तो नहीं चलेगा। भाई मैं ऑफलाइन क्लास में भी यही बोलता हूँ, जीरो से पढ़ाता हूँ, प्यार से पढ़ाता हूँ, बहुत कम लिखाता हूँ, ज़्यादा सुनाता ज़्यादा समझाता हूँ। तो मैं यही कहता हूँ भाई कि नया पढ़ो या ना पढ़ो, बट पुराना जरूर रिवाइज करो, बस यही सफलता का एक नियम है, ठीक है। तो फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी बनी थी एंड फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी के लिए बोला जाता है इसने जो अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, कभी ना कभी तो रिपोर्ट सौंपी की कमेटी, तो इन्होंने अपनी रिपोर्ट 28 अक्टूबर 1928 को सौंपी थी। ये भी पॉइंट आप ध्यान में रखें, ठीक है। इन्होंने अपनी जो रिपोर्ट सौंपी थी वो 28 अक्टूबर को सौंपी थी, ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी है। ए भगवान, पागल हो गया मैं, तुम भी बोल रहे होंगे पागल हो गया है। 1921 चल रहा है ना अभी तो हमारा, ये देखो 1921 फरवरी 1921, तो ये भी 1921 है, मैंने 28 लिख दिया था गलती से, ठीक है मेरे भाई। कई लोगों ने तो 1928 ही नोट डाउन कर लिया होगा, <laughs> ठीक है। तो ये 1921 ही होना चाहिए, ठीक है। मैंने 1928 लिख दिया डायरेक्ट, अभी तो 1921 चल रहा था ना, देखो आप, सॉरी हाँ, कान पकड़ के, ये 1921 चल रहा था, वो 1928 नहीं होगा, वो 1921 होगा, ठीक है। तो रिपोर्ट सौंपी थी। अब कोई कमेटी है तो कमेटी का अध्यक्ष भी बनेगा, भाई कमेटी है तो कमेटी का अध्यक्ष भी बनेगा, और इसका अध्यक्ष उस समय के कुमाऊं कमिश्नर थे जिनका नाम था पर्सी विंडम, ठीक है। पी विंडम उसका नाम देखने के लिए मिलता है, असली नाम उसका देखने के लिए मिलता है पर्सी विंडम। तो Percy Wyndham forest grievance committee के क्या थे? अध्यक्ष थे। इन्हीं की अध्यक्षता में एक कमेटी बनी थी और उन्होंने अपना जो भी रिपोर्ट सौंपा हुआ होगा वो 28 अक्टूबर को सौंपा था। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना, ठीक है। फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी में एक नाम आपको देखने के लिए मिलता है जिनका नाम आपको मैंने कुली बेगार प्रथा में भी पढ़ाया होगा। आप यूट्यूब में सर्च मार लीजिएगा कुली बेगार प्रथा बाई aforarjun classes, तो आपको मिल जाएगा। कम से कम एक डेढ़ घंटे की क्लास है, वहाँ पे पूरी डिटेल में पढ़ा रखा है। तो जोध सिंह नेगी एक नाम आपने वहां पे भी सुना होगा, ठीक है। जोध सिंह नेगी कुली बेगार पढ़ते समय भी मैं आपको एक नाम पढ़ाया हूं मेरे भाई, जोध सिंह नेगी। मैं बार बार रिवाइज करता रहता हूं चीज़ों को, बताता रहता हूं आपको। तो सर जोध सिंह नेगी आप यहाँ पे क्यों बोल रहे हैं? तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ, Jodh Singh Negi forest grievance committee के गैर सरकारी सदस्य थे, गैर सरकारी सदस्य थे, ठीक है। इसके सदस्य तो बनाए गए थे मगर ऑफिशियल मेंबर नहीं बनाया गया था। आप अपनी राय दे सकते हैं, आप अपने मसूरे दे सकते हैं, आप हमें अपना दिमाग का आइडियाज बता सकते हैं कि कैसे कैसे जंगलों की लगी हुई आग को बचाया जा सके, गांव वालों को कैसा ज्ञान दिया जा सके, गांव वालों को कैसे समझाया जा सके। मगर आपका जो वोट होगा वो ज़्यादा मान्य नहीं होगा। हमारी मर्जी, हम आपकी सुने या नहीं सुने, आपका वोट ज़्यादा मायने नहीं रहेगा। तो गैर सरकारी सदस्य का सिंपल सा मतलब यही है। ये बातें आपको याद रखनी है, छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको पता चलनी चाहिए और आपको पता भी होना चाहिए। अगली बात इक्कीस, इक्कीस के बाद हम चलते हैं 1925 में। 1925 में समितियां बनी जिन्हें बोला जाता था वन समिति। 1925 में वन समितियां बनी या वन समिति बनी, जो भी आप लिखना चाहें। और वन समितियों का जो अध्यक्ष या जो आइडिया या जो विचार था वो किसका था सर? वो था कैलाश गैरोला का। शुद्धवर्तनी में कैलाश लिखने के लिए आएगा तो शुद्धवर्तनी में कैलाश हिंदी में ऐसा लिखते हैं। शुद्धवर्तनी की किताबें, हिंदी की किताबें आपके पास हो गया, आपके सिलेबस में आते हैं वर्ड, तो शुद्धवर्तनी में कैलाश ऐसा लिखते हैं। बाकी नाम वाला कैलाश आप कैसे भी लिख लो, ठीक है। नाम, अपने नाम की स्पेलिंग आदमी कुछ भी लिख देता है, जैसे हम आकाश लिखते हैं तो ये भी आकाश है, ये भी आकाश है, ये भी आकाश है, ये भी आकाश है, तो दुनिया भर के आकाश, इससे अलग भी कोई आकाश होगा। तो अपने नाम के स्पेलिंग आप कुछ भी लिख दो, पर शुद्ध वर्तनी में हिंदी में कैलाश है। इसका नाम था कैलाश गैरोला। कैलाश गैरोला को ही मद्रास भेजा गया था। एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत डीप क्वेश्चन आपको बताता हूं। इन कैलाश गैरोला जी को ही भेजा गया था मद्रास, एंड then मद्रास की तर्ज पे उत्तराखंड में बनाए गए थे। क्या? कैलाश गैरोला कहाँ गए थे? मद्रास। अब मद्रास की तर्ज पे ही उत्तराखंड में बनाई गई थी वन पंचायत। ये बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में भी आता है कि उत्तराखंड में जो वन पंचायतें बनी थी कब बनी थी, किसकी तर्ज पे बनी थी, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो उत्तराखंड में जो वन पंचायतें बनी थी वो मद्रास की तर्ज पर बनी थी। ये कैलाश गैरोला को कहाँ भेजा गया था? मद्रास भेजा गया था, मद्रास। और मद्रास की तर्ज पर, मद्रास की तर्ज पर उत्तराखंड में क्या बनी थी? वन पंचायतें बनी थी। उत्तराखंड में क्या बनी थी दोस्तों? तो उत्तराखंड में बनी थी वन पंचायतें। काफी अच्छा क्वेश्चन है, वन पंचायतों से संबंधित क्वेश्चन आपने पहले भी पढ़े होंगे, बट अभी आपको एक नया पॉइंट देखने के लिए मिला कि उत्तराखंड में जो वन पंचायत बनी वो किसकी तर्ज पे बनी है, तो वो बनी थी उत्तराखंड में मद्रास की तर्ज पे। मद्रास किसको भेजा गया था? तो मद्रास भेजा गया था आपका कैलाश गैरोला जी को। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं और ये क्वेश्चन एग्जामों में अभी भी आएंगे, आगे भी आएंगे, इन बातों को आप समझिएगा, ठीक है। अब ऐसा क्वेश्चन आएगा वन पंचायतों से रिलेटेड कि वन पंचायतों का गठन कब हुआ। आपको जब वन पंचायत पढ़ाई दिया है तो क्वेश्चन आएगा वन पंचायतों का गठन कब हुआ, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। और जब भी मेरे भाई मेरे दोस्त आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछेगा कि वन पंचायतों का गठन कब हुआ, तो आप सर बोलेंगे 1931 में हुआ। अगर सिंपल सा क्वेश्चन आता है सर कि वन पंचायतों का गठन कब हुआ, तो मेरे भाई मेरे दोस्त आप बोलेंगे 1931। मगर जब आप बुक पढ़ते हैं हिस्ट्री की तो आपको नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, पौड़ी, मैं क्या कह रहा हूं, मैं अगेन रिपीट कर रहा हूं और आप इस बात को समझें। नैनीताल, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, पौड़ी की जब बात होगी और आपसे पूछ लिया जाएगा कि यहाँ वन पंचायतें कब बनी थी, तो इनमें वन पंचायतें जो आपका बनी होगी आपने उनका सही आंसर करना 1930। आप तो समझ ही नहीं, मैं कह रहा हूं एक और कंफ्यूजन मैं आपको कर देता हूं बुक से ही। अगर क्वेश्चन आएगा चमोली वन पंचायत कब बनी, तो आप बोलोगे 1932। ये पॉइंट आपको नोट करके लिखना है, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये किसी दिन पेपरों में फंसेगा क्योंकि वन पंचायत होते एग्जाम में आती है और यहाँ तक एग्जामिनर पहुंच भी चुका है, क्या पता इससे आगे है। मैं कहा हूं कैलाश गैरोला वन समितियों के अध्यक्ष थे, वन समितियां उनके अंडर में काम करती थी। वन समितियां सर क्या काम कर रही थी? वन समितियां यही काम कर रही थी कि लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूक किया जा रहा था, उनको समझाया जा रहा था कि नहीं नहीं काटने हमारे फायदे के लिए। बस लोगों का गुस्सा यह था कि अंग्रेज भी तो काट रहे हैं। जब ट्रेन की पटरियां बनाने के लिए यहाँ से साल के पेड़ कट रहे थे। परसों पेपर में भी आया था अभी रिसेंट के किसी पेपर में कि चिपको आंदोलन में कोई आंदोलन था, वो लकड़ी के पेड़ कट के कहाँ जा रहे थे, कौन सी कंपनी लेके जा रही थी, इलाहाबाद की कंपनी लेके जा रही थी। लोगों का गुस्सा यह था कि हमको तुम ज्ञान दे रहे हो, पर्यावरण का बोल रहे हो, पेड़ नहीं काटने, टैक्स लगा रहे हो और खुद तुम पेड़ काट रहे हो, इस बात का गुस्सा था। तो वन पंचायतें बनी, <clears throat> वन समितियों के अध्यक्ष था कैलाश गैरोला। कैलाश गैरोला साहब को कहाँ भेजा गया था? मद्रास। मद्रास की तर्ज पे ही उत्तराखंड में वो एक कॉन्सेप्ट लेके आए थे। सर कौन सा कॉन्सेप्ट लेके आए थे? वन पंचायतों का। नॉर्मल क्वेश्चन आएगा सर वन पंचायतें कब बनी? हम बोलेंगे 1931 में सर वन पंचायतें बनी थी। बट स्पेसिफाई उत्तराखंड में चार पंचायतें, वन पंचायतें, नैनीताल वन पंचायत, अल्मोड़ा वन पंचायत, पिथौरागढ़ वन पंचायत, पौड़ी वन पंचायत 1930 में ही बनकर तैयार होगी थी। अगर बात करेंगे चमोली वन पंचायत की, तो चमोली वन पंचायत की स्पेसिफाइड डेट मिलती है 1932। और ओवरऑल पूछेगा वन पंचायत कब बनी या वन पंचायतों का गठन कब हुआ, तो हम बोलेंगे भाई 1931। सिंपल सी बात है। तो ये कुछ फैक्ट थे जो आज हमने शुरू करे अठारह सौ तिरानवे से लेके और 1931-32 तक हम पहुंच गए। उम्मीद करता हूं आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। अगर आज की क्लास में कुछ गलती हुई होगी तो मुझे माफ़ करना मेरे दोस्तों, और क्लास अगर आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ बंद करने से पहले अपने एक दो दोस्तों को जरूर क्लास को शेयर कर देना। धन्यवाद, मिलते एक नेक्स्ट क्लास में जो ऐसी धमाकेदार होगी। Thank you.